असलाम अलेकुम तो मेरा बेटा अभी हमें यह बात करनी है इंपोर्टेंस ओफ अकॉस्टिक यार यह कुछ मुश्किल बात नहीं बहुत असान है अकॉस्टिक्स का मतलब वो टिकनीक वो तृका कार जिसकी मदस से आप शोर को कम कर सको उस टिकनीक को नाम दिया जाता है अकॉस्टिक्स का importance of acoustics a technique our method used to absorb the undesirable sound used to absorb undesirable sounds used to absorb undesirable sound उसको हम नाम देते हैं importance of acoustic protection अब कैसे by using the soft and porous services नरम और ऐसी services का इस्तमाल करके जो porous मंदल दर्मियान में हो लो आपने अपने कमरे घर के दो rooms का comparison करना है एक ऐसा room जो बिल्कुल खाली है जिसमें कोई carpet वगारा कुछ भी नहीं ना रब पड़े हुए ना रग पड़े हुए ना कोई carpet है कुछ भी है तो भई वहां पे जो sound होगा वो ज्यादा reflect होगा उससे ओवाज टकराके इदर टकराके दबारा कानों में दर्दोना चुरू हो जगा लेकिन ऐससे sound जिसमें आपके सोफास पड़े हुए है रग्स पड़े हुए है कार्पिट बिचा हुए कालीन वगारा सब कुछ है तो वहां पे आपकी जो आवाज है वो ज्यादा absorb होती है reflect कम होती है वो ज्यादा absorb होती है बलके reflect कम होती है तो इस technique हो जहां पर soft and porous services का इस्तामाल करके आवास को कम किया जाए जैसे कहते है acoustic protection का हमेरा विटा हमारी दो तरह की requirements होती है कुछ अगों भी हमें आवास बहुत ज्यादा चाहिए होती जैसे कि a conference hall के अंदर या auditorium में conference hall theater hall या auditorium की बात कि जैसे universities में होते हैं तो वहां भी हमने देखा होगे stage हमेशा इस तरह कर्व में बने होते हैं और उपर उसकी building को देखा तो वो भी इस तरह बनी होती है होता क्या भी वहां पे जब कोई भी जैसे कोई theater perform कर रहा हो play perform जब वो बोल रहा तो उसकी अवाज हर audience लास सीट पर बेटेवे बने तक भी clear पहुंच रही होती है क्यूं आवाज टकराती है different दिवारों के साथ audience की तरफ जा रही होती है वहां पे हमने कम से कम soft और porous services का इस्तामाल किया होता है वहां पे हमें इसकी जरूरत ज्यादा होती है जिसे हम multiple reflection of the sound कहते है और multiple reflection of the sound जहां इसे reverberation का नाम भी दिया जाता भी इसे हम reverberations भी कहते है कि multiple reflection of the खुर्दरी सर्फिस कर्फ में stage q बंदा है जाके आवाज reflect back के दोबारा किस की तरफ मुड़के जाए audience की तरफ इसी तरह जब ऐसी जगह जहां पे हमें शोर की जरूरत नहीं है जैसे कि कमरा है वहां पे हम short and porous services का इस्तामाल करते हैं और इसे कहते है absorption of sound आवाज यहां पे balance maintain करते हैं अपनी requirement के according कि आवास इतनी ज़्यादा absorb ना हो जाए कि सुनाई ना दे और इतनी ज़्यादा reflection ना हो कि लोगों के कानों में दर्द होना शुरू हो जाए ठीक है मेरा बेटा यह ता हमारा importance of acoustic का topic इंशाला इसके बाद वाले topic में हम बात करेंगे audible frequency range और ultra sound की अपना बहुत सरा से ख्याल रखेगा अल्ला हाफिस